नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे पॉलिटेक्निक करने के बाद क्यों आपको फील होगा कि आप फंस चुके हैं अपने करियर ऑप्शन में या आपका करियर ऑप्शन लिमिटेड हो चुका है। तो पॉलिटेक्निक करने वाले जो भी स्टूडेंट हैं, इस वीडियो को एडमिशन लेने से पहले या एडमिशन लेने के बाद भी आप इस वीडियो को पूरा जरूर देख सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको कुछ एक ऐसे पॉइंट बताने वाले हैं जिसमें आपको ये पता चलेगा कि क्या डिफरेंस रहेगा आपका पॉलिटेक्निक कोर्स को चूज करना और बाकी अदर कोर्सेज में चूज करने में क्या डिफरेंस रहने वाला है, क्या आपको फर्क देखने को मिलेगा और क्या आपके सामने चुनौतियां बन के आने वाली हैं। वीडियो को पूरा जरूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। तो सबसे पहले हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू आएगा, सबसे पहले आएगा पॉलिटेक्निक करने के बाद आप क्यों फील करेंगे। सबसे पहले आएगा आपका कॉलेज की टाइमिंग। पॉलिटेक्निक कॉलेज आपका स्टार्ट सुबह हो जाता है, नौ बजे से आपकी क्लासेज लग जाएगी और शाम के साढ़े चार बजे तक आपकी रेगुलर क्लास लगेगी। बीच में आपको एक घंटे का लंच ब्रेक मिलेगा और पंद्रह मिनट का टी ब्रेक भी मिलेगा। ग्यारह बजे से सवा ग्यारह बजे तक आपका टी ब्रेक रहता है और एक से दो बजे तक आपका लंच ब्रेक रहता है। साथ में आपका जैसे कोई कभी वर्कशॉप लग रहा है तो आपकी क्लास पाँच बीस तक जाएगी। डिफरेंस वहीं पे आपको देखने को मिलेगा, जो आपके साथी होंगे प्लस टू करने के बाद कॉलेज में जा रहे हैं या किसी अन्य कोर्सेज में जा रहे हैं तो आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा कि वो दस बजे सुबह क्लासेस को आते हैं और दो बजे उनको छुट्टी हो जाती है। तो आपको फील होगा क्या यार मैं पॉलिटेक्निक करके कहाँ फंस गया, मेरे को पूरा पूरा दिन बैठने को मिल रहा है, बैठना पड़ रहा है, मजबूरी है। बाकी कॉलेजों में आपका अटेंडेंस का भी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर देते हैं, लेकिन अगर आप पॉलिटेक्निक करते हैं गवर्नमेंट कॉलेज से तो आपको अटेंडेंस भी मेंटेन करना पड़ेगा। आपका अटेंडेंस 75% मिनिमम होना चाहिए, अदरवाइज आप डिटेन हो जाएंगे अटेंडेंस के बेसिस पे भी। अगर आपका अटेंडेंस 75 से नीचे जाता है तो 5% का आपका मेडिकल अटेंडेंस भी चलता है और 5% आपके प्रिंसिपल के पास रहता है। तो आपके अटेंडेंस 65 से नीचे अगर चला गया तो टोटली डिटेन हो जाएगा और जो 5% प्रिंसिपल के पास रहता है वो अटेंडेंस आप उनके ऊपर डिपेंड है कि वो आपको देना है या नहीं देना है। तो कॉलेज की टाइमिंग सबसे बड़ा एक फेर आपको चेंज आपको देखने को मिलेगा। और कॉलेज की टाइमिंग के साथ जैसे कि बाकी कॉलेज में जो आपके फ्रेंड होंगे तो वो लोग एक अपनी मर्जी से फैशन कर सकेंगे, जो उनका कोई भी ड्रेस नहीं रहता है, जो भी वो फॉर्मल कपड़े यूज़ कर सकेंगे। जैसे कोई भी आपका ड्रेस है, जीन पैंट स्वेट, जो उनको फैशन करना चाहे, जो उनका दिल करना चाहे अदर डिग्री कोर्सेज में वो ये सब कर सकेंगे। लेकिन अगर आप एक पॉलिटेक्निक कॉलेज में गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक करते हैं तो आपका एक पर्टिकुलर ड्रेस होगा, उसी ड्रेस में आपको अलाउ किया जाएगा, बाकी अदर ड्रेसेस में आपको अलाउ भी नहीं किया जाएगा। अगर कुछ अलाउ करते हैं तो ऐसा नहीं आप अच्छे अच्छे या पूरा पूरा सेमेस्टर आप बिना ड्रेस में आ जाते हैं, कभी कभार चल पड़ता है, लेकिन आपको ड्रेस पॉलिटेक्निक में कंपलसरी यूज़ करना पड़ेगा। फिर आपको फील होगा क्या यार ये बच्चों की तरह सिस्टम है, दूसरा, वहाँ पे कुछ एक, क्योंकि जो पॉलिटेक्निक कोर्स है चौदह प्लस साल वालों के लिए जो कि टेंथ के बाद हो जाती है, तो चौदह के साथ बच्चों को उस हिसाब से ट्रीट किया जाएगा कि आप ये भाई छोटे बच्चे हैं, जो कि अभी आप छोटे बच्चे ही हैं, चाहे आप प्लस टू भी क्यों ना कर ली हो। तो आपका जो एक ऐसा होगा कि आप बंद चुके हैं टाइमिंग को लेके, साथ में आपका एक ऐसा कॉलेज टाइमिंग रहेगा, सुबह नौ बजे आप कॉलेज को आएंगे और शाम के पाँच बीस तक अगर आपका वर्कशॉप चलता है तो आपकी क्लासेस चलेगी। अगर आप विदाउट वर्कशॉप अगर आपका जिस दिन नहीं लगता है तो चार बीस तक आपका चलेगा, एक से दो आपका लंच रहेगा, ग्यारह से साढ़े ग्यारह आपका टी ब्रेक रहेगा। तो इतना लंबा टाइम आपको लगेगा, थक चुका हूँ बैठ के, लेकिन आपको ये फ्यूचर में भी काम करेगा। जैसे कि आप अगर फर्दर बीटेक भी करना चाहते हैं या किसी भी इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं तो आप आठ घंटे या दस घंटे ईजिली वहाँ पे काम करके निकाल सकते हैं। इससे आपका वर्किंग कैपेसिटी भी बन जाएगा। लेकिन इसका फिलहाल आपको नुकसान देखने को मिलेगा कि कहाँ मैं फंस गया हूँ, आपको ऐसा भी फील होगा। साथ में ड्रेस का हमने बता दिया। उसके बाद बात कर लेते हैं लैंग्वेज बैरियर का। जैसे कि कुछ एक लोग जो आर्ट्स स्टूडेंट से हैं या हिंदी मीडियम में पढ़े हुए हैं तो उनको स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि पॉलिटेक्निक आपका टोटल इंग्लिश में रहेगा। इंग्लिश में आपकी सारी बुक्स रहेंगी और कोई भी हिंदी में आपको बुक देखने को उसकी नहीं मिलेगी। आपको पढ़ना है, आपको लिखना है, सब कुछ इंग्लिश में होगा। बाकी उसमें थोड़ा सा ये है कि वहाँ पे इज़ एम आर वगैरह नहीं चलता है, आप साइंस वाली इंग्लिश वहाँ पे इंजीनियरिंग इंग्लिश आप लिख सकते हैं, पर वो अंडरस्टैंडेबल होनी चाहिए। आपने ऐसा नहीं भी कुछ भी लिख दिया तब आपको प्रॉब्लम हो जाती है पेपर में। तो लैंग्वेज बैरियर भी हो गया। उसके बाद बात कर लेते हैं जैसे आपका वर्क प्रेशर क्या डिफरेंस रहने वाला है। आप इतना बिजी हो जाएंगे पॉलिटेक्निक का कोर्स करते करते कि आपको खाने की टाइमिंग से लेके हर सोने तक आप बोलेंगे हमारा जीना हराम हो गया। कुछ एक स्टूडेंट थे जो पिछले साल हमें अभी कमेंट बॉक्स में पूछ रहे हैं कि हमने पिछले साल इनकी वीडियो देखकर कहा कि पॉलिटेक्निक कर लो, तो अब हम पछता रहे हैं, अभी हम पॉलिटेक्निक नहीं करना चाहते हैं। ये क्यों होता है? क्योंकि वर्क डिफरेंस, वर्क प्रेशर का जो डिफरेंस है बाकी अदर कॉलेजेस से पॉलिटेक्निक में वो ज़्यादा है। क्यों है? क्योंकि आपके तीन साल में लगभग चालीस से पैंतालीस सब्जेक्ट आपको, या पैंतीस से पैंतालीस सब्जेक्ट आप मान के ले चलो, तो उतने सब्जेक्ट आपको तीन साल में वो कवर करवा के देंगे। पैंतीस से चालीस सब्जेक्ट आप तीन साल में कंप्लीट करेंगे, आपको पढ़ना होगा, उनके पेपर आपको क्लियर करना होंगे। और आप स्टक क्यों हो जाएंगे? क्योंकि आपका वर्क प्रेशर, आपके दो क्लास टेस्ट होंगे हर एक सेमेस्टर में और एक आपका हाउस टेस्ट होगा। ऐसा नहीं बाकी अदर कॉलेज की तरह कि आपका टेस्ट हो जाता है या बाकी अदर कोर्सेज की तरह और आपको उसका कोई लेना देना नहीं है। हर एक पॉलिटेक्निक में आप पूरा कोर्स जो रहेगा, आपका क्लास टेस्ट का मार्क्स, आपका हाउस टेस्ट का मार्क्स, हर एक टेस्ट का मार्क्स आपका काउंट किया जाएगा। जो आपका असाइनमेंट रहेगा, दो असाइनमेंट पर सब्जेक्ट का रहता है, कई बार तीन असाइनमेंट करवा देते हैं टीचर, और हर एक असाइनमेंट का भी मार्क्स आपका पॉलिटेक्निक के जो डिप्लोमा होगा उसमें काउंट किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि वो फ्री में हो रहा है या आप छोड़ देते हैं, स्किप कर देते हैं तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। टीचर आपको बोलेंगे अगर आप डिले करते हैं तो आपके मार्क्स कम लगेंगे, मार्क्स कम लगेंगे तो आपका डिप्लोमा का जो परसेंटेज है वो बिलो सिक्सटी चला जाएगा। अगर बिलो सिक्सटी चला जाता है तो फिर आपको आगे फर्दर करियर में कहीं पे भी जॉब ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। सरकारी पॉलिटेक्निक, अगर आप सरकारी जॉब भी देखना चाहते हैं, जैसे जो इलेक्ट्रिकल वाले होंगे, सिविल वाले होंगे, तो वहाँ पे भी आपको बैरियर देखने को मिलेगा कि बिलो सिक्सटी परसेंट डिप्लोमा कैंडिडेट कोई भी अलाउ नहीं किया जाता है। तो आपका परसेंटेज वहाँ पे, तो वर्क प्रेशर की हम बात कर रहे हैं, वर्क प्रेशर साथ में जो बिना ड्राइंग वाले लड़के हैं, वर्क प्रेशर की हम बात कर रहे हैं। वर्क प्रेशर में आप देख सकते हैं जो बिना ड्राइंग वाले लड़के होंगे, सबसे पहले पॉलिटेक्निक में जो आपका पैट रहेगा, चाहे आपका मैकेनिकल हो, चाहे आपका कंप्यूटर हो, चाहे आपका आर्किटेक्चर हो, चाहे आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हो, चाहे आपका कोई भी स्ट्रीम हो, आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग एक साल कंप्लीट करना पड़ेगी, जहां पर आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग करवाई जाएगी। एक साल तक आपसे सीटें बनवाई जाएंगी और जिनको ड्राइंग में हाथ बहुत कच्चा है तो उनको तीन चार चार घंटे एक सीट बनाने में लग जाते हैं। तो दोस्तों ये भी एक प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप सीख जाते हैं तो आपको फर्दर इंजीनियरिंग का ऐसा ही स्टडी रहता है। अगर आप आगे नहीं कर पाते हैं तो फिर आपको बाद में भी प्रॉब्लम होगा। जैसे कोई डिज़ाइनिंग में जाना चाहता है, चाहे वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रहा हो, चाहे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कर रहा हो या सिविल इंजीनियरिंग कर रहा हो, तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी अगर आप डिजाइनिंग नहीं कर पाएंगे। अगर आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग आती है तो फिर आप फर्दर ड्राइंग आगे इजीली कर सकते हैं। तो इसलिए ईडी भी कंपलसरी रहता है फर्स्ट ईयर के लिए। और ईडी सब्जेक्ट जिन लोगों का ड्राइंग में हाथ कच्चा है तो वो लोग फिर पछताते हैं, यार कहाँ फंस गए, इतना काम, इतना ज़्यादा काम। तो ये भी आपको देखने में मिलेगा। और बाकी अदर कॉलेज में आप देखेंगे लोग आते हैं जाते हैं, इनका सेमेस्टर में दो असाइनमेंट जमा करवाना होता है। जैसे हम डिग्री कॉलेज की बात कर लेते हैं तो वो आप कभी भी जमा करवा देते हैं, चाहे बाद में करवा रहे कभी टाइम पे करवा रहे, बस आपको जमा करवाना है। और आजकल तो ईयर वाइज सिस्टम है तो आपको एक साल का टाइम रहता है, लेकिन आपका पॉलिटेक्निक का सेमेस्टर चलता है, अभी अगस्त से ये स्टार्ट होगा और दिसंबर में आपका फर्स्ट सेमेस्टर ख़त्म हो जाएगा और फरवरी से आपका दूसरा सेमेस्टर चल पड़ेगा। तो इतना से टाइम में आपको पंद्रह बारह से पंद्रह ईडी की सीटें रहती है, बाकी आपके पाँच छः सब्जेक्ट रहते हैं हर सेमेस्टर में, उनको क्लियर करना रहता है। और वहाँ पे डिटेन सिस्टम भी चलता है। अगर आप फिफ्टी परसेंट फर्स्ट, अगर छः पेपर हैं, छः में से आप तीन में आप फेल हैं तब फर्स्ट साल में कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर आप पाँच छः में पाँच बार पाँच सब्जेक्टों में भी फेल हैं तब भी कुछ नहीं होगा, एक साल हो जाती है। एक साल के बाद भी अगर आप क्लियर नहीं कर पाते हैं तो आपको डिटेन हो जाएंगे आप। ऐसा नहीं आप काम नहीं कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, फेल होते जा रहे हैं तो कोई नहीं आपको पूछेगा। कॉलेज वाला सिस्टम होगा वहाँ पे कि आपको कोई प्रेशर नहीं करेगा। लेकिन आपका एक साल में जैसे कि बारह पेपर होते हैं तो दोनों सेमेस्टरों के तीन तीन पेपर आपको क्लियर कर का क्लियर करके देना पड़ेंगे, अदरवाइज आप डिटेन हो जाएंगे। तो वर्क प्रेशर की हमने बात कर ली, दो असाइनमेंट पर सब्जेक्ट की, और साथ में कभी तीन भी हो जाती है, और साथ में इंजीनियरिंग ड्राइंग उसकी सीटें अलग से, और साथ में आपके दो क्लास टेस्ट और एक हाउस टेस्ट रहेगा, उसके भी मार्क्स आपके डिप्लोमा में काउंट किए जाएंगे।
तो वर्क प्रेशर इतना डिफरेंस रहता है अदर कोर्सेज से। और उसके बाद बात कर लेते हैं करियर ऑप्शन स्टक क्यों हो जाता है। अगर आप ये सिर्फ ये पॉइंट सिर्फ उन लोगों के लिए है जो लोग सिर्फ पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं और उसके बाद वो जॉब ही करना चाहते हैं सीधा। जैसे कि कोई गरीब घर से लड़के आते हैं, उनके पास बीटेक करने का खर्चा या उनके पेरेंट्स अभी ऑक्यूपाई नहीं कर पाते हैं, बीटेक का खर्चा लगभग छः से सात लाख हो जाता है टोटल खर्चा मिला के, तो फिर उस हिसाब से पॉलिटेक्निक आपका एक से डेढ़ लाख में कंप्लीट हो जाता है। जॉब भी आपको मिल जाएगी। नॉर्मल जॉब जो रहती है पंद्रह बीस हज़ार से आपको आज की डेट में, आज से तीन साल के डेट में भी इतने ही चार्जेस पे आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन जॉब किसको मिलेगी? कुछ एक जो अच्छे स्टूडेंट होंगे उन्हीं को जॉब मिलती है। ऐसा नहीं है कि अब पच्चीस सौ लोग पॉलिटेक्निक करना रहे हैं himachal pradesh से, अब ऐसा नहीं है कि अब himachal pradesh से पच्चीस सौ लोग पॉलिटेक्निक करना चाहते हैं तो कर रहे हैं और उन सभी को जॉब मिलेगी, ऐसा भी नहीं है। लेकिन जो अच्छे स्टूडेंट होंगे, अच्छा पढ़ेंगे तो उनको जॉब ईजिली मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपका स्कूल का अब आपने नाइन्टी परसेंट के साथ किया है और पॉलिटेक्निक में आपका डिप्लोमा साठ परसेंट पे हो रहा है तो आपको जॉब मिलेगी। पॉलिटेक्निक में जब आपका जॉब होता है तो आपका कैंपस प्लेसमेंट होता है और कैंपस प्लेसमेंट में आपका इंटरव्यू होगा, टेस्ट होगा, तो उस बेस भी आपकी जॉब लगेगी। परसेंटेज भी वो काउंट करते हैं लेकिन उतना काउंट नहीं करते हैं भी हाँ उस पर परसेंटेज में मेरिट बनेगी, कुछ होगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। जो वो टेस्ट करवाएंगे उसी के बेस पे वो, और जो आपका इंटरव्यू लेंगे उसी के बेस पे आपको जॉब लगेगी। करियर ऑप्शन लिमिटेड क्यों हो जाएंगे? क्योंकि इंजीनियरिंग के बाद आप अदर कोर्सेज में जैसे कहाँ पे जो लोग सिर्फ डिप्लोमा ही कर रहे हैं तो वो लोग जैसे कोई डिग्री जहाँ पे मांगी जाती है तो उस टेस्ट को के लिए वो एलिजिबल नहीं रहेंगे। जैसे कि आज की डेट में वो क्लर्क की टेस्ट को भी फाइट नहीं कर सकेंगे अगर वो सिर्फ डिप्लोमा कर रहे हैं। अगर वो बीटेक कर रहे हैं तो उनके लिए ऑप्शन है, लेकिन सिर्फ अगर पॉलिटेक्निक कर रहे हैं तो उन लोगों के लिए ऑप्शन लिमिटेड हो जाते हैं। उनके लिए सिर्फ ऑप्शन बचते हैं इंजीनियरिंग फील्ड में, वो भी सिर्फ डिप्लोमा बेस पे। करियर स्टक वाले ऑप्शन में आप इसके दो पहलू हैं, एक है पॉजिटिव एक है नेगेटिव। अब अगर देखिए, अगर अदर कॉलेज में उतनी जॉब भी नहीं है, पॉलिटेक्निक करके आपको जॉब मिल सकती है, उसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, और दूसरे में भी जॉब मिल सकती है लेकिन उसमें भी आपको ज़्यादा एफर्ट देखने को लगाने पड़ेंगे। अदरवाइज़ आपको जैसे कि आप डिग्री कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, बीए कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपको जॉब के बहुत कम ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पॉलिटेक्निक करके आप किसी भी इंडस्ट्री में काम करने के लिए आपको ईजिली रख लिया जाएगा। ईजिली तो नहीं बोल सकते क्योंकि आने वाले टाइम में और भी जॉब रिसेशन चला हुआ है आज की डेट में इंडिया में, तो उस वजह से जॉब कम है। लेकिन फर्दर एक जो इंजीनियरिंग की स्किल रहती है आपको, अगर आपके पास स्किल है, अगर आपके पास नॉलेज है, तो आपको जॉब इजीली मिल जाती है as compare to other courses. और करियर ऑप्शन स्टक उसमें एक और पॉइंट आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपका जो फ्यूचर गोल है, जैसे कि आप वाइट कॉलर जॉब करना चाहते हैं, तो पॉलिटेक्निक करने के बाद आपको वाइट कॉलर जॉब बहुत कम देखने को मिलेगी। सिर्फ डिजाइनिंग में आपको वाइट कॉलर जॉब देखने को मिलेगी, बाकी अदर जॉब प्रोफाइल में आपको डिप्लोमा बेस डिप्लोमा के बेस पे आपको वाइट कॉलर जॉब देखने को नहीं मिलेगी।
बोलने के लिए आप सुपरवाइज़र भी हो जाएंगे, लेकिन आपको बंदों को बंदों से आपको काम लेना पड़ेगा। कैंपस प्लेसमेंट का क्या रोल रहता है? अगर आपका जैसे पॉलिटेक्निक करने के बाद कैंपस प्लेसमेंट आता है कॉलेज में और आप सिलेक्ट नहीं हो पाते हैं, तो जो कैंपस प्लेसमेंट और अदर, ये तो सभी कॉलेजों के लिए कॉमन ही रहता है, चाहे आप बीटेक कर लो चाहे कुछ और कर लो। अगर आपका कैंपस प्लेसमेंट के थ्रू अच्छा पैकेज मिल जाता है तो आपको ज़रूर वहाँ पे ज्वाइन करना चाहिए। खासकर पॉलिटेक्निक करने के बाद अभी तक जितना अच्छा पैकेज कैंपस प्लेसमेंट में मिलता है उतना आपको बाद में नहीं देखने को मिलेगा। जैसे कि आपने एक साल ड्रॉप ले लिया कि हम गवर्नमेंट टेस्ट की तैयारी करेंगे, तो फिर आप बाद में सोचेंगे भी हम एक साल बाद कंपनी में या इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं, तो फिर आपको बाद में उतना हाई पैकेज जो आपको कैंपस प्लेसमेंट में मिल रहा था वो देखने को नहीं मिलेगा। कुछ एक लोगों की किस्मत बच सकती है, लेकिन मैक्सिमम जो एवरेज रहता है आपका कैंपस प्लेसमेंट में पैकेज आपको देखने को ज़्यादा मिलेगा। और साथ में जो अदर आप ज्वाइनिंग करते हैं जैसे लिंक्डइन वगैरह या ऑनलाइन कहीं प्रोफाइल से आपको ऑनलाइन कहीं प्रोफाइल से आपको कनेक्ट होते हैं जॉब में, तो आपको उतना पैकेज कंपनी ऑफर नहीं करती है जो कि कैंपस प्लेसमेंट में हो जाती है, जो कि अभी रिसेंटली अब लास्ट ईयर मारुति ने की थी, जो कि साढ़े चार लाख का पैकेज है। तो साढ़े चार लाख का पैकेज अभी तक डिप्लोमा बेस पे himachal pradesh में टॉप में चला हुआ है, जो कि इस साल मिला हुआ है। सतारह लोग थे, उनमें मैकेनिकल इंजीनियरिंग के सतारह बच्चे हैं जो कि मारुति सुजुकी में गुजरात के लिए सिलेक्ट किए गए हैं। तो ये कुछ एक जो डिफरेंस है पॉलिटेक्निक का और अदर कोर्सेज में, तो वो इस वीडियो में हमने कवर किया है। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, और हमें आप इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया। अगर आपके बच्चे या आपका दोस्त कोई और भी पॉलिटेक्निक करना चाहता है तो उसके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।